इंकलाब जिन्दाबार हमारी एक्ता जिन्दाबार जिन्दाबार जो हिटलर की चाल चलेगा वो हिटलर की मात मरेगा इंकलाब जिन्दाबार जिन्दाबार जो हिटलर की चाल चलेगा सब अगाज में उपस्ते सभी लोगों को मिना क्रांदी कारी सलाव सबसे पहले तो मैं लोकायत को और अभी देखती को बहुत धन्यवाद देना चाहती हूँ कि आप लोगों ने मुझे यहां पे बोलने का मौता दिया कि पूने की एतिहासिक धर्थी पर बोलना अपने आप में एक ऐसा अनुभव है और पूती के बारे में और महराष्ट्रा का जो इतिहास है उसके बारे में हम लोग पढ़ते थे और मुझे नहीं मालूम था कि एक दिन इसी धर्थी पर खड़े होकर सावित्री बाई फूले जिन्होंने पूरे देश को दिशा दी महिला सिक्षा को दिशा दी जिन्होंने सामाजिक क्रांधी की बात की उनी की धर्थी पर खड़े होकर सावित्री बाई फूले जैसी महान नारी के बारे में दो शब्द कहने का मौका मुझे मिलेगा तो मैं आप सभी को बेहर धन्यवाद देती हूं और मैं अपने आपको बहुत ही लकी मानती हूं कि मैं यहां पे खड़े हो कि अपनी बात को कह पाऊंगी सामाजिक परिवतन की दिशा बहुत जरूरी है कि सावित्री भाई फुले का जंदन जब हम मना रहे हैं तो सावित्री भाई फुले का जो सपना था हम उस सपने के बारे में सोचें और हम इस बात पर चिंतन करें क्योंकि दोस्तों किसी भी महान विभूती का जब हम जंदन मनाते हैं तो वास्तव में अस्कली नमन या अस्कली जंदन तब होता है जब उसके विचारों को हम अपने समाज में एक्जिक्यूट करें या फिर अपने समाज में उसको हम सच्चाई में परिवर्दि हम सावित्री भाई फूले के जन दिन पर उनको नमन कर दें, भगत सिंध के जन दिन पर उनको नमन कर दें, गान्धी के जन दिन पर दो अक्टूबर को छुट्टी मना लें, अगर हम उनके विचारों को समाज में ले नहीं जाएंगे, हम उनके विचारों को आत्मसात नहीं क पाएंगे तो विश्वास मानिये क्यों हमसे सवाल पूछेंगे और आने वाली किदीयों को हम केवल जंदिन ही उनके रूप में दे कर जा पाएंगे वह सब्वा सब जानते हैं कि साभी राइव फोले देश की पहली महिला सिक्षका होने के बावजूद हमारे देश में जो सिक्षक दिवस है वो सावित्री भाई फूले के नाम से नहीं मनाया जाता है उसके पीछे भी शायद हमारे समाज का जातिगत अपने आप में कई कारण है कि सर्च वली डॉक्टर राधा कृष्टन के जन दिवस को तो हम लोग सिक्षक दिवस के रूप में मनाते हैं लेकिन सावित्री भाई फूले जो की पहली महिला सिक्षिका थी और एक दलिक परिवार से आती थी जिनके नाम पर इस देश के शिक्षक दिवस को मनाया जाना चाहिए था लेकिन हम शायद उसको याद भी नहीं रोग करते हैं सावित्री भाई फूले की जब हम लोग बात करते हैं शायद महराष्टा में को आप लोग जादा जानते हैं लेकिन जो महराष्टा के बाहर का पुरा समाज है वो इसी रूप में मुख्य रूप से उनको जानता है कि वो जोतिबा फूले की पत्नी थी और जो उससे थोड़ा जानता है वो कहता है कि हाँ वो पहली महिला सिक्षिका थी लेकिन इससे भी इतर सावित्री भाई फूले अपने आप में एक अंदोलन थी सावित्री भाई फूले अपने आप में एक सतंघरशील नेत्री थी और ऐसे समय में अठारवी सदी में जब महिलाएं घरों के बाहर नहीं निकलती थी तब उन्होंने ना सिर्फ घरों के बाहर वो निकली बलकि उन्होंने वोतिवा फुले के साथ मिलकर स्कूल खोला और लड़कियों को सिक्षा देना शुरू किया मैं साथिवाई खूले के बारे में पढ़ रही थी तो मुझे भी जानने का मौका मिला कि जब वो इस स्कूल में पढ़ाने जाती थी और जब वो अपने घर के रास्ते से गुज़रा करती थी तो जो समाज के लोग थे वो उनको रोपने के लिए उनके उपर पत्थर, कीचड और गोबर सेका करते थी और उसके बावजूर उनके कदम कभी रुके नहीं बल्कि उन्होंने खड़े होकर समाज को जवाब दिया कि आपके इन पत्थरों को आपके इन तीचर को मैं आत्मसाद करती हूँ क्यूंकि मैं समाज के तीचर को साफ करने का काम करने जा रही आया कि जब वो स्कूल के रास्ते में जा रही थी तो एक बड़ेगी बलशाली पुरुष ने उनको रास्ते में रोक लिया और उनके सामने वो जाकर खड़ा हो गया और साविक्त्री भाई फूले ने बड़ी ही निगाहों से उसको भूरा और उसको एक जोरदार थपड़ और वो जोरदार थपड़ केवल उस व्यक्ति को नहीं था बलकि समाज की पित्र सत्तात्मत सोच हो था और उसके बाद से लोगों ने साहित्री भाई फूले का विरोध करना सामाजिक रूप से प्रत्यक्ष रूप से बंद कर दिया साथियों आप सोचें कि 18वी सदी फूले का बाहर निकलना और समाज के पुरुष पर एक थपड़ मरना थपड़ मादे को हम लोग इस देवस्था पर थपड़ मादे की तरह से देखें यह किसी पुरुष पर थपड़ नहीं था यह एक देवस्था पर थपड़ था और उ करते हैं तो सोचते हैं कि पहली महिला सिक्षित करना चाहती थी तो इस लिहाद से अगर देखा जाए तो आज तो पुरीदेश में महिला सिक्षा आ चुकी है और महिला महिलाओं का एक बहुत बड़ा हिस्सा सिक्षित होने लगा है शायद गाओं का भी कोई एक परिवार अभी यह नहीं कहता कि हम अपनी बच्चियों को या अपनी लड़कियों को नहीं पढ़ाएंगे इसलिए पढ़ाएंगे ताकि उसे एक अच्छा लगता मिल जाए इसलिए पढ़ाएंगे ताकि उसकी शादी आसानी से हो जाएक अच् हुए हैं तो हमें सोचना होगा कि क्या सावित्री भाई फूले ने इसी सिक्षा का इसी तरीके के समाज की परिकल्पना की थी क्या वो यहीं चाहती थी क्या एक ऐसी सिक्षा जो डिग्रियां बाटती है क्या एक ऐसी सिक्षा जो डिग्रियों से सिर्फ नौकरी तक का सफ़र सब्सक्राइब लोड़ी नियां को तो अन्तर हैं उन्हें को तोड़ने के लिए उन्हेंने सामाजिक ट्रांती की बात की हुए सारी स्वार्णे करें समया jáत जाद 10 का होगा बावस ताव मेटकर यह भी जो नग गरना जानता हूं धाति राप travaille कि वर्तमान समय और विशेश की आप हाई साल से जो देश में समय है अगर आप सवाल उठाते हैं तो आपके मुझ को बंद कर दिया जाता है आप सवाल उठाते हैं तो आपके अस्तित्व को खत्रे में डाल दिया जाता है आप सवाल उठाते हैं तो आपकी अभिवेक्ति की स्वतंत्रता को छीन लिया जाता है ले demonetization की demonetization कर दिया जाता है एक दिन अचानग से प्रधान मंत्री जी तीवी की स्क्रीन पर आते हैं और कहते हैं कि साथ यों भाईयों बेनों मैं में नहीं कर पाती हूं और मैं करना भी नहीं चाहती हूं तो मित्रों आग से सारे प्राले रुपे बंदो रहे हैं कोई भी पांसो हजार की नोट नहीं चलेगी क्योंकि हम काले धन को वापस लाना चाहते हैं हम स्विस बैंकों से नहीं लाएंगे वो एक अलग बात है हम जो घरों में महिलाओं के पास उनकी छोटी-छोटी संपत्ती रखी है हम उसको काला बता देंगे हम जो महिलाओं का अस्यक है हम उसको छीन लेंगे हम जो परिवारों में पैसा है या जो मार्केट में रोजगार है हम उसको छीन लेंगे और हम कहींगे कि हम तो काले धन को वापस लाने की बात कर रहे हैं जबकि प्रणमंत्री जी हम लो काला है जो अगोशित है या फिर आपने उसके बाद काले पे से आप चले गए नीले और पीले पे और आप कि हम तो टाइशना हो जाती है लेकिन हमारा देश यह में सोचना होगा कि हम सडकों पर नहीं उतरते हैं और हम इस दी मॉनेटाइशन की इतनी बड़िएघ्टना को अपने घरों के अंदर बैट कर यूश को स्वीकार कर लेते हैं बहुत हुआ तो किसी ने ठोड़ी बहुत उ और देखे कि कितनी खुबसूर्ती से डी मॉनिटाइजेशन को राष्ट्रवात से और नैशनलिजम से और देश हिप से जोर दिया जाता है और हम उसे स्वीकार भी कर लेते हैं हम नहीं पूछते और हमारे देश के प्रदानमंत्री जी कहते हैं कि अगर सो दो सो जाने चली भी जाती हैं तो कोई बात नहीं है क्योंकि आप तो ये देश के लिए अपनी कुर्बानी दे रहे हैं और हम उनसे ये सवाल यहां से पूछना चाहते हैं कि दी मॉनिटाइजेशन के लिए अगर उनोंने कुर्बानी दी थी तो आपनोंने शहादत का दर्जा क्यों नहीं दिया अगर की monetization के उन्होंने पुर्वाई दीती तो उन शहीदों को आपने compensation क्यों नहीं दिया 55 करून रुपया क्योंकि उन्होंने तो देश के लिए शहाद अती थी साथ्यों हमने पूछना होगा मुझा लेकिन हमने सवाल नहीं ख़रे किये शायद कहीं छोटे मोटे सवाल उठे लेकिन वो भी शान्त हो गये और जहां नहीं हो रहे थे उन्होंने रोज अपनी उल जनूर बातों से और रोज नए नए तरीकों से लोगों का मुझा बंद करवाने की कोशिश थी साथियों अगर पिछले दो साल में आप लोग थोड़ा सा ध्यान देंगे सारे युवा साथी हैं विश्वास मालिये युवाओं को उपर सबसे बड़ा संकट है हम लोगों ने इस बात को अपने-पने केंपसेस में अनुभव किया फील किया कि सबसे बड़ा जो संकट आया है वो युवाओं पर आया है आप ये देखिए कि मैडम इदानी आती है और अचानक से कहती है कि UGC के फेलोशिप को बंद कर दिया जाएगा आप खिस देश के विकास की बात कर रहे हैं जहां पर सिक्षा पर खर्च होने वाला बजट बढ़ना चाहिए था तो आपने कहा कि हम तो फेलोशिप को भी बंद कर देंगे आप ये देखिए कि कोई एक केंपस नहीं FTII पूरे से शुरू होता है पेलियार स्टडी सर्केल मदराज तक चेनाई तक जाता है उसके बाद हाइदराबाद, जेनियू, इलहाबाद, बियेचू, जम्मू कश्मीर, पूरे देश की हर युनिवर्सिटी में सवाल खड़े करने वाले चात्रों के उपर युनिवर्सिटी एड्मिनिस्ट्रेशन नहीं बड़कि मानव संसादन विकास मंतराज सीरे नजर रखकर उनके उपर कारवाई करने की तयारियां कर गया था और सवाल पूछते वाले चात्रों को सीरे ये कह दिया जा रहा था कि आपके ऐड्मिशन को कैंसल कर दिया जाएगा या फिर आपके भविश्य को बर्बाद कर दिया जाएगा और विश्वास मानीे साथियों ये कुछ रीडर साथियों की तमस्या नहीं थी और ये कुछ छात्रनेताओं को कंट्रोल करने के लिए ये नहीं कहा गया था बिलकि युवापीडी को वो डर दिखाया गया कि अगर आप सवाल करेंगे तो हम आप के सवालों के बदले में आपका जवाब आपको आपके विश्विद्यालों से बाहर निकाल कर देंगे और नतीजा ये हुआ कि लोग सवाल करने से कत्राने लगे और टैंपसेस में एक बड़ा हिस्सा ये सोचने लगा और उपर से कहा भी गया हम लोगों को बार बार ये संदेश दिया जाता था या चब भी सरकारी कारिक्रम होते थे तो उसमें ये कहा जाता था कि ये लोग युनिवर्सिटीज में पढ़ने जाते हैं कि राजनीती करने जाते ही इनको पढ़ना चाहिए युनिवर्सिटीज में राजनीती नहीं करना चाहिए हम उनसे सवाल करना चाहते हैं कि देश का युवा आज पूरी दुनिया में अगर सबसे ज़्यादा युवाओं की संख्या किसी देश में हैं तो वो भारत में हैं और जब 18 साल से हमें वोट देने का अधिकार मिल जाता है, तो हमें राजनीती करने का भी अधिकार मिल जाता है अगर बबब इस देश का इंजीनेर बनेगा, डॉक्तर बनेगा, सिक्षक बनेगा, म्युजीशिन बनेगा, वो घर में बैठे रोज़गार करेगा तो हो सबता है कि इस देश का एक युवाओं का हिस्सा ये कहे कि हम राजनीती करेंगे और इस देश की राजनीती को दिशा दिखाएंगे आप युवाओं की एक बड़ी जन्संख्या को राजनीती करने से रोक रहे थे क्योंकि उसका सबसे बड़ा करान था कि युवा सवाल करता है और आप देखें कि अभिविक्ति की स्वतंत्रिता पर इन्होंने जितना को कंट्रोल करने की कोशिश की उतना ही जादा हर कैंपस से आवाज भूती और ये सर्फ कैंपसे से आवाज ही नहीं भूती बलकि पूरे देश में across the campuses students union के नेताओं में चात्र नेताओं में और students में unity बनी और पूरे देश में अगर इस मौजूदा सरकार को किसी ने मिलाने का काम किया है किसी ने सवाल उठाने का काम किया है तो वो इस देश के युवाओं और छात्रों ने किया है किसले दो सामने शब्रफल के मामने परिले जुखना पड़ा हो या फिर साथी रोहित वेमुला की मौत जिसे कि हम लोग आत्मत्या नहीं हम लोग संस्थानिक हत्या मांनते हैं जिसमें उसकी संस्थानिक हत्या की गई, उसके सामने इस देश की सरकार को आखों को जुकाना पड़ा, भले ही आप संस्थानिक कहते हैं कि मैं भी मा हूँ, हम सब भी कहते हैं कि हम भी दुवा हैं, अब हम बच्चे नहीं हैं, हम तो सवाल करेंगे साथियोग, साथिवाई पुले, जिस तरीके की सिक्षा की बात करती थी, आज बहुत जरूरी है कि हम इस बात की ओर ध्यान दे, कि हम क्या समाज को बदलने की सिक्षा ले रहे हैं, और क्या ये सिक्षा जो हमें स्कूलों में दी जा रही है, जिसमें जाती और धर्म और लिंग के अंतरों को वैसे का वैसा ही बना कर रखा गया है, या वो जो सिक्षा जो हमें विशुद्यालों में दी जा रही है, डिप्री के रूप में बाटी जा रही है, क्या वो हमें सवाल करने की आजादी दे रही है, साथियों हमें समझना पड़ेगा, कि ये वो सिक्षा है, जो कि समाज का जो स्वरूप है, उसको एज इट इस, यानि की जाती लिंग और धर्म के जो अंतर है, उसकी असमानता को बनाए रखते हुए, इस विवस्ता को, मौजूदा विवस्ता को वैसे ही चलाए रखने में जादा योगदान दे रही हैं और हमें सवास करना नहीं सिखा रही है explaining हम जब भी छोटी-छोटे हम लोग इनाबाद में कई स्टडी सर्किल करते हैं हम लोग देश की भी कई इस्तों में स्टडी सर्किल में शामिल हुए और एक बात तो तैय और साफ निकल कर आई कि अगर हम इस मौझूदा व्यवस्था पर सवाल नहीं करेंगे हम इसके आलोजनात्मक इनसे सवाल नहीं करेंगे तो ये व्यवस्था हमको लील जाएगी और हमारा भविश्य खत्रे में पड़ जाएगा साथियों जैसा कि अभी आप अल्गा जी कह दी रही थी आप सोचिए कि हम कौन से समाज में रह रहे हैं जहां पे एक शंकराचार हमको ये बताता है कि एक महिला को कितने बच्चे पैदा करने चाहिए इस देश में योगी अधित किनाथ ये बताता है कि अगर कोई मुस्क्रिम महिला कवर में है तो उसका निकाल के बलापतार कर दो इस देश के सादो संथ ये तै करते हैं कि ये समाज कैसे चलेगा, इस देश के कुछ राजनितिक मिलके ये तै करते हैं कि इस देश की दिशा क्या होगी और अगर ऐसा ही चलता रहा तो हम मात्र भीरतंत्र बंगर रहे जाएंगे और हम लोग जिस देमोक्रेसी की बात करते हैं और जिस देमोक्रेसी पर इतराते करते हैं आजकल तो नैशनलिजम का लमाना है आप कुछ भी कहिए तो एंटी नैशनलिस्ट हो जाते हैं लेकिन हमें सोचना होगा कि हम ये जो नैशनलिजम का पूरा राइता लोग करा रहे हैं हम उतुरायताई उसे कहते हैं क्योंकि ये कोई nationalism नहीं है अगर आप कहते हैं कि जै श्री राम के नारे भारत माता की जै के साथ मा भेहन की जालिया देना राष्ट्रवाद है तो हम ऐसे राष्ट्रवाद को अस्वीकार करते हैं और हम कहते हैं कि राष्ट्रवाद वो है जो मानफ्ता में खुश्वाब करता हो। जो इंसान को इंसान के रूप में स्वीकार करता हो। साथियों, पिछले कुस दिनों में हमारे देश में एक बड़ा ही गंभीर संकट आया है। जिसको कह हैं डिग्निटी, डाइवर्सिटी और डेमोकरसी पर संकट आया हैं। अस्मितादय, लोकतन्त्र, और वीविधता। आप ये देखिए कि अस्मिताब किस तरीके से शंकट आया। दलितों की अस्मिताब के शंक्त है। महिलाओं की शंक्त हैं। अगर दलितों की असमिता पर संकट नहीं होता, तो उना की घटना नहीं होती, और उना की घटना में जिस तरीके से भीड़ने वहाँ पे, कढ़े होकर, कुछ लोगों के साथ दुरवेहवार किया, वो घटना हमें ये बताती है, इस देश में आज एक इंसान की असमिता ख़त अगर अखिलाप को घर में धूंड कर अगर वही पर उसके साथ दुर्वहवार किया जाता है उसको मार दिया जाता है तो इसका मतलब है कि आप कि यहां भीरतन प्रकाम कर रहा है और आपका न्यायपालिका में मौझूदा न्यायपालिका में कोई भी भरोसा और विश्वास नहीं रहिया है और अगर रह जाता तो कोई भी मामरा या मतलात होते तो इसको न्यायपालिका तक ले जाया जाता लेकिन आप यह देखे कि मौझूदा समय में आज सरकों पर यह कुछ लोग सरकार के पैरोकार बने घूम रहे हैं और वो हर चीज का न्याय इसको न्याय कहत करते हैं आप यह देखे कि कैसे महिलाओं की असमिता पर पूरे देश में संकट छाया हुआ है अलका जी कह रही थी कि जब शंकराचारी जी ने कहा तो पहले उन लोगों ने उसको हसके टाल दिया सही बात हैं तो कई बाचीजों को हसके टाल देते हैं लेकिन हमें सवाल अधारई थी और उन्होंने भरपूर विरोध किया हम लोगों को यहां से सलाम भी करते हैं उसके इस विरोध के लिए हम उनकी राज़ीती से इतफाक रखते हैं चीने रखते हैं इस पर हम बात करेंगे लेकिन आप यह देखे कि उसके बाद संसर जो कि इस देश की कर रही है हमारी को संसर के अंदर मेजॉरिटी है यहीं शब्द थे उनके कि हमारी को संसर के अंदर मेजॉरिटी है हम चाहते तो उनके बाल पकड़कर खीच कर उनको संसर से बाहर निकाल सकते थे साथियों हम सबका खून नहीं खौना क्योंकि यह सवाल यह जो टिपड़ी थी, वो किसी मुख्यमंत्री पर नहीं थी, वो महिला होने की वज़े से महिलाओं पर की गई टिप पड़ी थी, साथियों हम लोगों ने फिर से सवाल नहीं किये, और ये वहीं लोगें जो कहते हैं कि बेटी बचाओ और बेटी बढ़ाओ, किस समाज में आप बेटीयों को ब बेटीयों की असमिता से खिरवार किया जाएगा, अगर आप वहां बचाने और बढ़ाने की बात कर रहे हैं, तो हम आपसे ये कहते हैं, कि हम आपसे ऐसे समाज को छीन लेंगे, और वहां पे हम एक नया समाज खड़ा करेंगे, और वहां पे हम बेटीयों को, दलितों को, अल्पसंज़कों को जहां सबकी असमिता का सम्मान हो, हमें एक ऐसे समाज की परिकल बना करते हैं। साथियों समय बहुत खटलनाक है। असमिता के बाद अजला जो हमला है वो विवेदिता पर दुआ। यह कहा गया, सब्सक्राइब कि देश की सरकार कितनी खाली है। वो बता रहे हैं कि कहां पर क्या खाइया जाएगा। हमारा देश एक विविदिता पूर्ड है और भारत की सबसे बड़ी वशेष्टा ही उसका विविदिता है और विविदिता देखा है वे कि अपना रहे सेने उस संस्कृति के अपने तो तरीके हैं लेकिन आप के रहे हैं कि हम बताएंगे कि उसे क्या खाना है और कैसे देना है तो अगला जो संकट था और अगला जो संकट है वो इस देश की विविदिता पर है और अपर हम लोगों ने सवाल नहीं जे रहे तो इस देश की विविदिता को समाप्त कर दिया जाएगा और यह देश की विविदिता नहीं समाप्त होगी बनकि हमा तुक्षिए हैं क्योंकि एक असल स्थाम को रवस्ता को तंपर हम लोगों को सोचना भूस। हमारी देश की ढिवकरीची ह। यगनिटी और डाइवरसेटी पे बुश्ट बड़ा खत्रा है। हम लोगों को बातचीत करनी होगी, हम लोगों को एक एकटा बनानी होगी और हम लोगों को अपने बीच के इछले एक साल में मुझे भी तमाम जबूंपर जाने का मौका मिला तमाम different universities के student union के student leaders में हम लोगों ने मिर कर यह तैट हिया कि हम लोगों में तमाम differences हो सकते हैं, ideological हम लोगों में हो सकता है कि कई बातों को लेकर हमें एक मत ना हो लेकिन अब उन सारे differences को एक साइब में रख कर हम लोगों को जो देश के national issues हैं जो हमारे उपर खत्रा पैगा कर रहे हैं उन पर हमें एक जुठ होना होगा और उन पर हमें एक जुठ होकर एक स्टाइंड लेना होगा और इस देश की देमुक्रिसी, डाइवर्सिटी और डिम्निटी को बचाने की हमें लड़ाई लड़नी पड़ेगी साथियों हम लोग जब सावित्री भाई फूले की बात करते हैं कि बात इक्तम सही है आज आप सब यहां बैठे हैं मैं यहां खड़ें के बोल पा रही हूँ तो शायद सावित्री भाई फूले की बज़े से हम लोग यह कर पा रही हैं लेकिन हम लोग इस बात को सोच कर देखें, कि उनके सपने को अभी बहुत दूर ले जाने की जरूरत है। हमारा समाज जिस तरीके की बेडियों में तब जकड़ा था, उसी तरीके की बेडियों में आज भी जकड़ा हुआ है। हमारे समाज में दहेज, छुवा छूत, इस तरीके की रूड़िवादी चीजें, जाती, लिंग, धर्म, के आधार पे जिस तरीके की असमानताएं हैं, वो आज भी हमारे देश में और पुर्जोर तरीके से पैठ जमाती जा रही है। सातहीं उन्हों ने काया कि हम ठैश्लेश सुसाइटी कर रहीं हम उनसे यहां से कहते हैं, कि हम हमें कर द्चेश्लेस सोसाइटी नहीं चाहिए हम एंग कास्पलेस सोसाइटी जाहीं हैं आप आपका ध्यान प्रेशले सुसाइटी पर है, हमारा ध्यान तास्रेश सुसाइटी पर है और इस देश के चाहे बावासाव अम्धेकर हो, चाहे साहित रिवाई फुले ज्योतिवा फुले हो या चौतरी चरल सिंगिंग हो उन लोग और इस्ताफ कहा था कि अगर इस देश में हम समानता लाना चाहते हैं इस देश में अगर हम जाती के अंतर को समाक्त करना चाहते हैं तो हमें जातियों का उनमूलन करना होगा और हमें अंतर जातिय विवा को बढ़ावा देना होगा और कास्क्लेस सोसाइटी की बात करनी होगी लेकिन आप देखिए कि पिछके कुछ दिनों में तो ऐसा दौर आ गया है कि वो बाबा साहब अंबेक्तर को भी नहीं छोड़ रहे हैं उनका भी पोस्टर उन्होंने लगा लिया है और बाबा साहब अंबेक्तर को जो लोग फॉलो करते हैं उनको भी नहीं छोड़ रहे हैं उनको भी वो मौत के दरवाजे तक पहुचा दे रहे हैं जैसे हमारा साथी रोहित दयमुला पहुच पहुच पहाँ तो साथियों हमें ये समझना होगा कि ये वो लोग है अभी नीरची से शोड़ी दे पहले बात भी हो रही थी तो वो बता रहे हैं कि किस तरीके से विवेकानंद को ये लोग अपना बताते हैं और विवेकानंद की बात करते हैं तेकिन विवेकानंद इनके नहीं है असल बात तो ये है कि इनका कोई है ही नहीं और ये किसी के विवे किसी के भी विचारों को पूरी तरीके से आपनों साथ नहीं किया ये आजादी के समय से केवल और केवल स्वार्थी है जो कि अपने स्वार्थ हितों के लिए देश की जंता को बली देना जानते हैं साथियों अगर हम लोग इनका पूरा इतिहास उठा कर पड़ेंगे तो ये एक देश, एक रंग और एक जंडे की बात लगते हैं वो देश कौन सा देश होगा वो हिंदू देश होगा वो जंडा कौन सा जंडा होगा वो तिरंगा तो नहीं होगा वो भगवा जंडा होगा तो साथियों और वो नेता कौन होगा ये वो तैब करेगे और आप समझ सकते हें कि वो नेता कौन होगा हमें तो नहीं है और शृष की जंता को 협ते हैं आने वारा समय की बताने चारा है सातियों एक देश, either झंडा और एक नेता हिए थिये सिई देमोक्रेसी में यह देश के प्रजातंत्र यकीन नहीं करते हैं और अगर शायद प्रजातंत्र में यकीन करते तो यह demonetization जैती जो हरकत हुई है देश में वो नहीं होती और उसका जितना बुरा प्रफाव पढ़ने जा रहा है पूरे देश के उपर आपने डेली वेजस पे चलने वाले मजदूरों को असंगटिक छेतर में काम करने वाले और सबसे जादा संगटिक छेतर में काम करने वाली महिलाएं हैं आपने सब के जीवन को ताथ से रख दिया है और आने वाले समय में हमारी economy का इतना बड़ा नुकसान होने जा रहा है कि उसकी भरपाई करते करते एक लंबा समय बीग जाएगा लेकिन हम लोग उसकी भरपा नहीं थी बड़कि जो विदेशी कंपनिया ने उसकी पैठ को भारत में बढ़ाना इनकी असल मंचा है साथियों आने वाला समय अगर हम लोगों ने सवाल नहीं किया क्रांती बाई जोतिवा फुले सावित्री बाई फुले को क्रांती जोति इसलिए कहा जाता था क्यूंकि वो देश में क्रांती की बात करती थी जिसका रास्ता सिक्षा से होकर जाता था और लेकिन हम अगर इस समाज में देखें तो सिक्षा तो सबको मिल रही लेकिन सवाल करने का अधिकार हमें नहीं मिला अपनी तरह से जीवन जीने का अधिकार हमें नहीं मिला जाती और धर्म और जेंडर के जो असमानताएं हैं उससे हमारा देश अभी उबर कर नहीं आ सका है बरकि वो बेडियां इस तमाज में और मजबूत होती जा रही है हमें बदलना होगा इस तमाज को, हमें सवाल खड़े करने होंगे हम मैलाओं की जिम्मेदारी और भी जादा बन जाती है क्योंकि आगर 1854 में सावित्री भाई फुले अपनी कावि संग्रे को अगर प्रकाशित कर सकती है उस वक्त सावित्री भाई फुले एक महान सिक्षिका ही नहीं थी एक महान नारिवादी ही नहीं थी बलकि एक आधुनिक क्रांतिकारी कवित्री भी थी और 1854 में उन्होंने अपनी कावि संग्रे को प्रकाशित कर दिया जबकि महिलाओं का बाहर निकलना भी मना था अगर 1854 में वो वो कर सकती है तो हम युवा जो 21 सदी की दुहाई देते दम भरते नहीं सकते है तो हम अपने देश में जो ये जाती की विवस्ता है इसका उन्मूलन क्यों नहीं कर सकते हैं हमें इस सवाल बैसर करना होगा और हमें इस देश की सरकारों से ये सवाल पूछना होगा साथियो आपको कुछ बाते बताना चाहती हूं इलाबाद विश्विद्याले के मेरे कुछ अन्वह है जो आप लोगों से साजा करना चाहती हूं इलाबाद विश्विद्याले में जब हम लोगों ने चुनाव लड़ने का सोचा इलाबाद यूनिवसिती 1884 में इस्टैबिश हुई थी इस विश्विद्याले को स्थापित हुए और हम लोगों के सामने एक बड़ा सवाल था कि रावाद विश्विद्याले में 128 साल में एक भी महिला जख्ष क्यों रहा है और यह किसका हाल था यह इस देश के विश्विद्याले का हाल था आप यह सोचिए जहां पर हम पढ़ाई की बात कर रहे हैं और यह पढ़ाई हमें समानता की ओर ले जाती है और कौन सी समानता जिसमें 128 साल में एक भी महिला जख्ष नहीं हुई ही वह छात राजनीती में नहीं होगी हम लोगों कोई सवाल बहुत पर दोगता था हम लोगो बात करते से की कौन वो बेवकूफ लड़की है विलाबाद विश्वित जाले में 36 सवाधिष पचुदार हमारी हिमतों को बार बार तोड़ने का प्रियास किया लेकिन हम लोग गए लोगों के बीच में हम लोग गए स्टूडेंस के बीच में और हमने उसे एक बात करी कि आप महिला होने के नाते मुझे कटा ही वोट मत करिएगा मैं सिल्पेटी वोट किसी से में मांगे आएगए और यह देखिए क्या की मुद्टों पर हम बात कर पा रहे हैं और उसे बहतर तर्कूं के आधार पर अगर हम पर पा रहे हैं और आपके मुद्टों पर लड़ने की अगर हम शक्ती रखते हैं, तो महिला होने के आधार पर हमारे वोट को काटिएगा भी मत, अगर आप ये करेंगे, तब हम इस विश्विध्याले में एक स्वस्थ राजनीती को ख़़ा कर पाएंगे। और साथियों, हमारे साथियों ने हम लोगों के उपर भरोसर जटाया। और स्रृफ लड़कियों नहीं नहीं, इरावा विश्विध्याले में शात्रों की संख्या 26,000 हैं। और स्रिफ लड़कों नहीं नहीं बल्कि लड़कों से जादा वोट हमें लड़कों ने किया और हम लोगों को इतिहास बनाने का मौता में साथियों ये बात मैं इसके कह रही हूँ क्यूंकि जब कई बार हम किसी काम को करने निकलते हैं तो अगर सावित्री बाई फूले के उपर पथर और गोवर्द और कीचर फेका जा सकता है तो रिचा को भी बेवकूफ कहा जा सकता है और रिचा को बेवकूफ कहलाने की और उसको सेहने की शंता अपने अंदर विक्सित करनी होगी और ये रिचा कोई एक नाम या कोई एक लर्की नहीं है हम ये तमाम समाज की युवाओं की बात है जब हम इस समाज में किसी भी बैतर काम को करने निकलते हैं तो सबसे पहले हमारे कदम पीछे खीचे जाते हैं और हमें यह कहा जाता है कि यह काम तुम्हें नहीं करना चाहिए, लेकिन साथियों हमें इस देश में सवाल खड़े करने होंगे और तभी हम लोग इस तमाज की विवस्था को बदल पाएंगे. साथियों, मैं पढ़ना सीख रही हूँ, मैं पढ़ना सीख रही हूँ, ताकि मैं अपने अधिकारों का हिसाद हूँ. मैं पढ़ना सीख रही हूँ, और हम लोगों ने इसी बात को अपने विश्विद्याले में भी फैलाने की कोशिश की. साथियों, इदर जी कह रहे हैं, दिल्कुल मैं आपसे अनुबाफ साजा करना चाहती हूँ, क्योंकि हमारे तमाम युवास साथियों और अभी यह भी पता चला मुझे, कि शायर आप लोगों कि आभी विश्विद्याले में युनिवर्सिती में यूनियन की इलेक्शन चुनूँ होने जा रहे हैं, हम लोगों ने जब यह पैसला किया, कि इंडिपेंडिन डूप से इलेक्शन लड़ेंगे, और यूनियन में इसलिए आएंगे, क्योंकि हमारे इनुवर्सिटी की पॉलिटिक्स को रिफ्लेक्ट करता है, और वो उस तरीकी की पॉलिटिक्स से जहां पर इस पर जूप से कास्ट के आधार पर, जाती के आधार पर और धनबल और बाहुबल की राजमिती होती है, और आप जानते हैं कि धनबल और बाहुबल शक्ती का प हम लोगों ने भी जब ये तैप लिया कि हम लोग स्टूडेंट यूनियन का एलेक्शन लडेंगे तमाम तरीके से हम लोगों का विरोध किया गया हम लोगों को यह बताया गया कि आपको यह एलेक्शन नहीं लड़ना चाहिए कि ये तो कोई बहुत भी खराब बात है लड़कियां इलेक्शन नहीं लड़ती है और अगर आप इलेक्शन लड़ेगे तो हम लोगों को धंकियां भी दी गई वहीं दंकियां जो किती भी लड़की को दी जाती है कि आपके साथ पलाने तरीके का वहवार कर दिया जाएगा पलाने तरीके का दुर वहवार कर दिया जाएगा अगर आप स्टूडेंट यूनियन में पार्टिसिपेट करेंगे या चुनाव लड़ेंगे फिर हम लोगों से यह भी कहा गया कि क्या मुद्दे हैं आप लोगों के स्टूडेंस में भी सवाल पूचा हम लोगों को कई त आने की जरूरता है लेकिन ने चाहतीयों यह भागेदारी करेंगे और आप यह जान कर बहुत आश्यर होगा इसरा लगाओं उधसे कौर मेरे लिखिक निapers के मेश्क्रहा काली वहां से सामने नडिकिपिन लेकिन इक भू पही दौर आया कि जब लग्कियों निप्सिक्ञast और वहां से एक नारा दिया गया, कि आदी आबादी का नारा है, छात्रसंद हमारा है. बारान हम लोगों से बहुत के सवाल पूछे गए, जाती का सवाल पूछा गया, कि जाती सपष्ट करिए कि आप कौन सी जाती से आते हैं. हम लोगों ने उस सवाल को भी लिया, और हम लोगों ने कहा, कि हम लोगों की जो पॉब्लिक मिटिंग होती है, क्वालिफाइन स्पीच होती है, हम वहां मन से बताएंगे कि हमारी जाती क्या है, और हम लोगों ने उपर जाती कहा, कि हमारी जाती सिर्फ और सिर्फ छात्र होन है इसके सिवा हमारी कोई जोपी नहीं है हम लोगों के उपर यकीन करके हम लोगों को मौका दिया क्योंकि हम लोगों ने उनके सामने एक मॉडल रखा और उनसे कहा कि हम लोगों के पास क्रांती का कोई मॉडल नहीं है लेकिन हम लोगों के पास creativity का model है और हम लोग विश्विद्याले की जो चातर राजनीती है उसमें नई तरीके की creativity को लेकर आएंगे और students के मुद्धों पर जिसमें library का मसला होगा, जिसमें mess का मसला होगा, जिसमें convince की सुविधा क्यों नहीं है, जिसमें gender issues क्यों है campus के अंदर हम लोग इस पर बातची क्यों के लड़ाई सिर्फ election जीतने की लड़ाई नहीं थी, असली लड़ाई को election जीतने के बात शुरू हुई, जब मेरी ही union में मुझे छोड़कर में एक independent candidate थी, तो मतवादी चात्य सभा ने हमको समसन दिया था, और भी तमाम SFI के साथियों ने भी हम लोगों को समसन दिय जा था, लेकिन मुझे छोड़कर जो बाती चार ओफिस के union वेरर्स थे, ओफिस वेरर्स थे, वो सभी ABVP पर आते थे, और जब यह रिजल्ट आया, तो एक तरफ तो इतिहास बना, लेकिन दूसरी तरफ ABVP ने इस बात को भी celebrate किया, कि हम तो चार ने और पांचवी याने का कोई मतलब नहीं होता, तो इसका मतलब एकि पूरी union तो हमारी union है, और उसका असर हम लोगों को एक महीने बाद देखने को मिला, जब हमारी विश्विद्याले में student union का inauguration किया जाता है, यानि कि उसका उत्गाटन होता है, और उस उत्गाटन में, आप सोचिए, इस इलह वहाँ पर ABVP के लोगों ने मुख्य अतिती के तौर पर योगी अधित्यनाथ को बिलाया और कहा कि हम लोग तो योगी अधित्यनाथ से इस विश्विद्याले की union का inauguration करवाएंगे, साथि उन्होंने हमसे पूछने की भी ज़रूरत नहीं समझी, इसके नहीं समझी, हमारे ही नाम का कार्ड अपने आप से छपागर देने, प्रिंट करादर, वो लेकर आए जिसमें कि हमारे ही union का एक और tradition है, यह लोगों की परंपरा है, कि union के inauguration को precise, president ही करता है, अध्यक्ष ही करता है, और आप सोचिए कि मुझे एक कार्ड मिलता है जिसमें मेरे प्रसाइ प्रिंट यूनियन के president को और अध्यक्ष को है, तो उन्हों ने गाया कि अब तो लोगों ने तैय कर लिया और आपको आना है, साथियों, यह लगाई वहीं से शुरू हुए, क्योंकि यह लगाई दो इस तरों के थी, एक तो आपने एक संप्रदाइक व्यक्ति को, एक संप करने की कोशिश की, एक women president को आपने बाइपास करने की कोशिश की, और साथियों, उसी दिन हम लोगों को समझ में आ गया, कि अगर आज हम लोगों ने अपने आपको बाइपास होने दिया, तो यह इतिहास जो 128 साल में लिखा गया है, इतिहास में ये भी लिखा जाएगा, क में बाइक्ष के रूप में अपने अधिकारों पर हम लोगों ने आवाज उठाई और अपने अधिकारों को हम लोगों के छीना, हम लोगों ने उतिए कहा कि आपको हम इल्हाबाद ख़ुनिवसिटी में इस सांट्रदाइप विक्ति को नहीं बुणाने रएंगे, उन कि बिट रोगहार को बिच्विभागной कि या। कि विश्विध्याज़ने टैयाा की जाने लगी हमारे मना करने बावजूद हमारे परमिशन ना देने के बावजूद यह तै क्या घए अ पिश्विध्याले ने एक बड़ा सा मंच रजने लगा क्योंकि भगवा करर का मंच था जिसमें योगिया दिप्टिनाथ के साथ साथ उसी इलहाबाद की अलग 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 कॉंसिट्वेंसी के पांच MPs को भी बुलाया गया जिसमें हमारे जो उत्तरप्रदेश के और यहीं यहीं इसलिए नहीं आने देंगे साथ्यों कि इलहाबाद विश्विद्याले विश्विद्यालेट की जात्रय यूनियं का यह कुछ पदालिकारियों का विश्विद्याले नहीं में कि और जाता अलग जातीवकर Сथी ने केनाते जिनेरी जिनमेदारी बनती है। कि मैं अपने सभी साथियों की घावनाओं का आदर कर सकूँ और उनकी भावनाओं का खयाल रख कपोूँ. हम लोग ने यह तै किया। और हम लोगों ने उनसे ये कहा, कि अगर हमारे अलपसंख्यत छात्रों के लितों का खिलवार होगा, उनकी भावनाओं से अगर केंपस के अंदर खेला जाएगा, तो हम लोग इसको बरदाश्ट नहीं करेंगे, और इसको लेकर हम लोग भूख हर्ताल पे यूनियन इलावाद विश्विद्यारे के में गेट पर धरने पर बैखे, और उस धरने में हम लोगों के साथ ABVP के लोगों ने शायद ये इंसिदेंट नहीं होता, तो मैं भी कभी भी अखिल भाते विद्यार्ती परशट की आइडोलोजी को और अखिल भाते विद्यार्ती परशट की सच्चाई को नहीं समझ पाती, और ये वो सच्चाई थी जहां पे जब लड़किया धरने पर बैखी थी, तो जैश्री राम और भारत माता की जै बोला जा रहा था, और साथ ही साथ लर्कियां और मावेनों की गाली भी ली जा रही थी, तब हम लोगों को समझ में आया, कि इनका राष्ट्रवाद, इनका असल राष्ट्रवाद, जिसकी ये बात करते हैं, वो तो ये है, जिसमें भारत माता की जै और जैश्री राम के नारे के साथ आप मावेन की गालियां देते ही, आप अविश्वास मानी साथियों यो तो राम के भी नहीं है, अगर ये राम के होते, तो ये कभी राम के नाम का दुरुपयोग नहीं करते, राम के नाम के साथ ये कभी भी मा बहन की गालिया नहीं देते ये भारत माता की जै के साथ मा बहन की गालिया नहीं देते ना तो ये राम के हैं ना ये भारत माता के हैं बलकि ये एक विशेश, रेडिकल, अती, वादी, तंगठन में जो कि केवल अपने हितों को साधिना जानते हैं और सब को किसी भी आधार पर ये मनने को तयार नहीं है साथियों हम लोग भरने पर बैठे रात साड़े बारा बजा हम लोगों के उपर पचास से साथ एवी लीपी के गुंडों ने हमला कर दिया और उसमें हमारे बहुत से साथियों को चोट भी आई और इस सिथी ऐसी बन रही थी कि शायद एक फोड़ी और देर होती तो शायद एकाथ साथियों की जान भी जा सकती थी लेकिन साथियों हम लोगों से तब भी कहा गया कि अब आप लोग उट जाएए अब आप लोग हट जाएए लेकिन हम लोगों ने तै किया था कि जब तक हम लोग सांप्रदाइक ताकतों को रोप नहीं लेंगे हम लोग मार भी खा लेंगे, हम लोग अपनी जान पर भी बना लेंगे, लेकिन हम लोग वहीं रुके रहेंगे और हम लोग सुबह तक वहीं रुके और अगले दिन योगे अधितिनाथ को इलाहबाद विश्विद्या लेक्या, इलाहबाद की सरहद में हम लोगों ने हम लोगों को समझ में आया कि एकता में शक्ती है और एकता के आगे ही दुनिया जुपती है तो साथियों हम लोगों ने स्टैंड लिया और उसे स्टैंड लेने में हम लोगों को मार भी खानी पड़ी हम लोगों को गाली भी खानी पड़ी लेकिन अंतिता हम लोगों ने ये तई किया था कि हम अपने स्टैंड पे रहेंगे हम लोगों ने जो एक लडाई शुरू किये इसको हम लोग एक मुकम्मल अंत तक पहुचाएंगे और उस अंत तक पहुँचाया और हम लोगों ने अपने क्यांपस का भगवा करन होने से रोका युद्ने की जीत नहीं थी बरकि ये एक महिला अध्यक्ष जब अपने अधिकारों का प्रयोग करती है और जब महिलाएं अगर किसी चीज़ पे अर जाती हैं और अपने अधिकारों को जब वो छीनने पर आती हैं तो फिर वो किसी हद तक नहीं मानती हैं यह उसको भी सिद्ध करने की हम लोगों की जिद्धी जिसको हम लोगों ने पूरा तिया क्यों कि अगर मुझे टर ले जाते तो शायद यह सवाल करता है दिहाज कि माहिँ चुनकर आती हैं तो वो क्यम्पस में काम नहीं कर पाती हैं वो अपने अधिकारों तख को बचा नहीं पाती हैं तो साथ्यों मेरे सामने बड़ी जिन्मिदारी भी थी मेरे सामने बड़ी प्यार नहीं था तो हमें तो अपने अस्पित्र की लगाई लगनी थी हमें तो अपने आप सो सद्ध करने की लगाई लगनी थी और साथियों हम लोगे उसे लड़ा और पूरे देश के हमारे साथियों कि पहली महिला अध्यक्षू और अध्यक्षू जिसको अपने एक साल के करेकाल में 14 मोटेसे में हमारे इलावाद विश्विद्याले का वो इतिहास है जहां पर अध्यक्ष को कभी कोई क्योंकि नौटिस नहीं जाती है एडमिनिस्ट्रेशन में इसनी हिंबत नहीं होती है कि वह अध्यक्ष को कोई नौटेश भी इसे हमारे हाँ जैसे के पास इसनी फावब होती है लेकिन एक माईना अध्यक्ष की तो मुझे चोदा मोर्टिसें मिली मुझसे रोज यह पूछा मारे विशुद्याले में खुल्पती जी है, वो बहुत ही बीजेटी के व्यक्ति भी है और एंटी स्टूडेंट भी है, तो हम दोबने एक चित्ती लिखी कि हमारे आप तो कहते हैं कि ब्रश्टाचार नहीं होना चाहिए, ये देखिये, ये ब्रश्टाचार के सारे पेपर स हमारे तो इस तरीके से करप्शन हो रहा है, आप कहते हैं कि बेटी बचाओ और बेटी बढ़ाओ, हमारे केंपस में तो महिलाई सुरक्षित नहीं है, तो प्रधानमंत्री जी आप आ रहे हैं, तो हम आप से इन सवालों का जवाब मांगते हैं, और ये कहते हुए मैंने एक खुली चित्थी लिखती, और वो पर्चे पूरे शेहर में बढ़ गए, अगले दिन मुझे एक और नोतिस में थी, कि आप रुप्धानमंत्री को चित्थी कैसे लिखती हैं, आप ये सोचिए, कि जिस देश में देमोक्रेसी है, और मैं खुली चित्थी लिख रही हूं, मैं बंद चित्थी भी नहीं लिख रही हूं, कि उसके अंदर पता नहीं क्या होगा, मैं खुली चित्थी लिख रही हूं, और मुझे विश्विज्याले के वाइस चांसलर ने नोतिस थमा दी, कि बताईए कि आपके ओपर डिसिप्नरी एक्शन क्यों ना ले लिया जाए, क्योंकि आपने प्रधान मंत्री जी को खुली चित्थी लिख रही हूं, हमने जब योगिया जित्तिनात को रोका, तो उसके अगले दिन आप यह सोचिए, कि मारपीज हम लोगों के साथ होती है, कैंपस के अंदर, कैंपस की जिन्मेवारी बंती थी, कि वह महिलाद ज्यक् लेकिन जब हम लोगों के साथ मारपीज हो जाती है, तो मुझे एक और नोटिस मिलती है, कि आपने योगिया जित्तिनात को क्यों रोका, अब आप बताये, कि हम लोग साम्प्रदाइक ताकतों को नहीं रोकें, और हमने तो पूछा था कि आपने योगिया जित्तिनात को आ परहित में काम करते हैं, को कभी कहते हैं कि भरत सरकार को खुश करना है और डिजिटलाइजेशन को आगे बढ़ाना है, डिजिटल इंडिया को इलावाद विश्विध्याले ही सबसे पहले अपनाएगा, तो उन्होंने एक और फेस्टा लिया कि हम अपने विश्विध्याले कि लाबाद विश्विध्याले जहांपे 60% स्टूडेंट गाउं के छेक्टरों से आता है, मिडले फ्लास और लोगल मिडले फ्लास की फैमिली से आता है, आप ने सारी परिक्षाओं को ऑनलाइन कर दिया है, तो इसका मतलब है कि आप पिक्षा के मौलिक अधिकार को हम से चीन जहांगा, आपको ऑनलाइन करना है, हमें कोई धिक्कत नहीं है, हम लोग तो इतना खुला दिल रखते हैं, तो इतनी टेक्नोलोजी को जानने वाले हैं, हम स्टूडेंट पना फार स्टूरेंट बहुत से बच्चे आते हैं, तो कहसे परिक्षा को दे पाए और किसी को परिक्षा शिक्षा हमारा मूह अधिकार है और सब प्रत्योगिता का स्वस्त अफसर मिलना चाहिए और अगर आप उनलाइन और ऑफ-लाइब के आधार प्रत्योगिता का अफसर ही छीट लेंगे, तो आखे गच्छा दिर प्रत्योगिता कैसे करेंगे। उन्होंने मुझे एक और नोटिस दे जी कि अगर आपने अपने इस चित्थी को वापस नहीं लिया, मैंने इस चित्थी MHRD को भी देजी और मैंने उसे पूछा, मैडम इरानी आप बताईए कि आप क्या कम्पूटर से परिक्षा दे सकती हैं? कि अगर आप अपने सवालों को वापस नहीं लियंगी, तो आपके PhD एडमिशन को कैंसल कर दिया जाएगा, साथियों मुझे भी बहुत दर लगा कि पापा वैसे ही नाराज रहते हैं, पिताजी मेरे मुझसे, और मुझे लगा कि अगर मुझसे मेरी PhD छीन ली जाएगी, और स्टूडेंट के लिए सबसे एहम उसकी पढ़ाई होती है, हम स्टूडेंट लीडर बात नहीं हैं, लेकिन हम एक स्टूडेंट पहले हैं, मुझे भी लगा कि अगर PhD ले ली गई तो क्या होगा, तो उनों ने, पर मुझे समझ में आया, कि अगर मैं एक स्टूडेंट और अगर मैं एक साथ सुत्रिय प्रक्रिया से आई हूँ, तो मेरे अंदर इकनी हिम्मत होनी चाहिए, कि मैं इंसे ये पूछू, कि आप मेरा PhD का एडमिशन आखे बिले कैसे लेंगे, और इसको कैसे कर देंगे, हम लोगों ने वहीं किया, हम लोगों ने नेगोशियेट न पर बैटे, आठ दिन की भूखर्दाल हुई, और कुलपती ने ये कह दिया था, वीसी ने, कि हम अनलाइन और ओफलाइन को वापत नहीं लेंगे, सारी प्रवेश परिक्षाएं, ऑनलाइन ही होंगी, आप लोग चाहिए जो कर ले, आठ दिन के बाद, नौवे दिन, ये मा ये जीत नहीं थी, ये हम लोगों को एक सबक था, कि अगर हम अपनी लडाई नहीं लडएंगे, तो हम लोग अपने अधिकारों से बंचित कर दिये जाएंगे, और ये बात मैं आपको इसके नहीं बता रही हूँ, ये कोई गाथा है, ये बात इसके हम लोग आप सोई साज करना चाते हैं, क्योंकि अगर हम नहीं लडएंगे, तो हमसे हमारे जीवन जीने के अधिकार को, हमसे हमारे पढ़ाई करने के अधिकार को, हमसे हम अपने धर्म को कैसे जीएंगे, हम अपनी गंदगी को कैसे जीएंगे, लड़कियां क्या पहनेंगी, लड़के कैसे शाद कि आप लोगों से यहीं कहना चाहती हूं कि अगर हम सावित्री बाइकुले के जन्दिवस को मना रहे हैं तो हम लोग यहां से इस संकल्प लेकर जाएं कि हम अपनी समाज की रूरियों को तोड़ने के लिए अपनी स्थिक्षा का उप्योग करेंगे हम लोग अपनी स्थिक्षा से इस समाज में जो रूरियां जो ब्रांदियां जो इस समाज में असमानता है हम उस असमानता को समाप्त करने का प्रयाज करेंगे तब हम लोग सही माइने में सावित्री बाइफ फूले को शायर उनके जन्दिन को सही माइने में बना पाएंगे और सावित्री भाई फूले के सपने को हम साकार करता है। हम लग सावित्री भाई फूले हमारी हैं इस बात पे तो इतराते हैं लेकिन सावित्री भाई फूले के सपने को पूरा करने के लिए आज का युवा समाज कि हर तक जा रहा है क्या हम धर्म और जाती की बेडियां तोड़ने के लिए तैयार हैं, क्या हम इस देश में एक इंसान की विवस्था बन सकें, जहां पे इंसान होने के नाते हमें अधिकार मिलें, क्या हम इसकी लड़ाई लड़ने के लिए तैयार हैं। साथियों सावित्री वाई फूले एक महान नारिवादी थी, आजकल के समाज में और विशेशकर जो मौजूदा लोग हैं लेता हैं, वह एक बात को नहीं कहते सकते हैं, और इस समाज में इसको भी confusion को भी बहुत प्यलाया गया है, कि feminism या नारिवाद तो ये एक ऐसा वाद है मैं इस पर आपसे जरूर दो मिनद बात जना चाहती हूँ, तो कि तमाम हमारे पुरुष साथी हैं, ये कहा जाता है और इसको भी पहलाने की भी कोशिश की जाने कि नारिवाद को ये कैसा वाद है, जो पुरुषों का विरोध करता है, साथियों, अगर आपके बस थोड़ आपके वक्त मिले, तो आप लोग नारिवाद को पढ़ कर देखेंगा, नारिवाद ही एक कैसा वाद है, जो महिलाओं के साथ साथ पुरुषों के अरिकार की बात करता है, इस ये कहता है, कि एक महिला को तो अरिकार मिलने ही चाहिए, बर्कि हमको एक पुरुष को भी इंस के बतौर देखा जाना चाहिए, उस वहीं एक ऐसा वाद है नारिवाद जो ये कहता है, कि एक पुरुष घर में भी बैठ कर धर का काम देख सकता है, पुरुष को रोना भी आ सकता है, आप देखें कि समाज में रोने को लेकर कितनी ध्रान्तियां पहलाई गई है, कितनी हि पागल कर देगे आप हमारे पुरुषों को, साइकोलेजी के एक इसान अगर रोएगा नहीं तो वह पागल हो जाएगा, ये नारिवाद जो ये कहता है कि पुरुष को भी उतना ही रोने का अधिकार ये जितना एक महला को रोने का अधिकार, तो साथियों नारिवाद ये कैसा वाद है, और नारिवाद की भी ज़रूरत इस तमाज में तब तक है, जब तक कि हम human rights को मानवा अधिकारों को नहीं समझ रहे हैं, आप ये देखिए कि नारिवाद को लोग बहुत आलोचना करते हैं, क्रिटिसाइस करते हैं, लेकिन आप मिसे कोई मुझे एक ऐसी बा चारे लिए बराबरी नहीं होनी चाहिए, और ये तो मानवा अधिकारों में आता है, और जरूरत इसके पढ़ गई, क्योंकि इस तेश में जेंडर को लेके तमाम तरीके कि अधिक रता हैं, इसनौने नारिवाद की ज़रूरत पड़ी, और मैं तो ये कहती हूं, कि जो भी इंसान मानवा दिकारों में human rights में believe करता है वो अपने आप feminism में believe करता है और वो अपने आप में नारिवादी है जो भी मानवा दिकारों को मानता है साथियों थोड़ी सी बात सिक्षा मानवा दिकार इस पे आगे बढ़ते हुए एक बात और भी करनी जरूरी है हम लोग छात्र राजनीती में हैं और छात्रों को आजकल राजनीती करने से मना दिया जा रहा है और विशेशकर आप ये देखिए कि महिलाओं को राजनीती करने से रोका जा रहा है इस देश में महिलाओं कितनी महिलाएं राजनीती में हैं हम लोग ये सवाल बार-बार खड़ा करते हैं, आप ये देखें कि इस समय पूरे देश में बार-बार बात होती है महिला सशक्तिकरन की पूरे देश में बड़े-बड़े कारिक्रमों कायोजन किया जाता है और कहा जाता है कि महिला सशक्तिकरन का दौर चल रहा है महिलाए सशक्त हो रहे हैं मुझे इस तशक्तिकरण से थोड़ी से दिखत होती है इसलिए होती है क्योंकि आप जिसे सशक्तिकरण कह रहे हैं वो तो हमारे मूल अधिकार है अगर आप कहते हैं कि महिलाए पढ़ रही है इसलिए हो सशक्त हो रही है महिलाएं नौकरी कर रही है इसलिए हो सशक्तो रही है पढ़ना नौकरी करना तो हमारा मूँ लदिकार हो ये कहां सशक्ती करण है सशक्ती करण का रास्ता तो हम तब करेंगे जब इस करण पर चलने से पहले मुझे जिंडर के आधार पर मेरे साथ किसी तरीके का दुर वहवार ना हो जब इस देश की सर्वोच संस्थाओं में महिलाओं की बराबर की भागेदारी होगी चाहे वो संसद हो चाहे वो न्याय पालिका हो चाहे वो इस देश की यूनिवर्सिटीज हो चाहे वो इस देश की कंपनिया हो चाहे वो इस देश के स्कूल हो चाहे वो इस देश का परजनीती से लेकर हर्म हर तंस्था में तब मैलाय सही माले सशक्तु लेकिन आप देखिए कि सशक्ती करण के भरम को कैसे फ्यालाया गया है हम लोग तो मैलाध्यन के छात्रे हैं हम लोग तो यह पूछते हैं कि आपने तो सशक्ती करण को इतना कम में सीमित कर दिया और एक की सब्सक्ताइब, और भी आपसे साजा करना चाती हो कि यह भारत भी नहीं पूरी दुनिया में माईलाओं को सेकंड़ सेक्स्त यानि की दूसरे एक वीजेक्स से गूप में जाना पैचाना दги दुनिया में महिलाओं के साथ उठीक ही इतिहास है इस नेशा सता लिया हमिए ये ये लेकिन धिजी दुनिया को फ合के रिख रिख लगें bang कोई पूरी दुनिया को यह लगने लगा था कि मैलाओं को सुशक्त किया जाना चाहिए अचानक से मैलाओं के लिए आप लोगों के मन में पूरी दुनिया के मन में इस पित्र सत्तात्मक विवस्था के मन में कोई सम्वेधन शीरता जाग हुई थी उसका वीजन यह था क्यों आगे मानफ संसाधन को छोड़ कर आप किसी भी देश का विकास नहीं हो सकता है इसलिए मैलाओं की पढ़ाई और रोजगार की बात शुरू हुई क्योंकि किसी भी देश को विकास करना था यह भी बात सही है कि उसमें हम लोगों को अधिकार दिये लेकिन आप यह देखिए क कि उसके बाद क्या मैलाओं का उत्पीरन वो खत्म हुआ भारत में अगर हम लोग थोड़ा सा देखें तो असी के बाद से तमाम एंजियो मैला अंदोलन से जुड़े हुए संगठन तमाम संगठन उबरें जुनोंने देश में जो मैलाओं का उत्पीरन हो रहा था चाहे व दहेच को लेकर हो जुड़े हो जाहे वो तवाम तरीके की असा मांता है चायँ को जू सिख्शा नहीं मिल रही था या जो रूजगार पिपक्रविश्जा झामएं बरंबर की नहीं मिल रही था इस و लेका तमाम अंदोलन बना कर रखें जब कि इस देश में जो एक बहुत बड़ी पावर है वो राजनीती के रहाती है तमाम महिला अंदुलों ने नायपालिका का अरुख किया धर्मा प्रदर्शन का अरुख किया और बहुत से अधिकारों को हासिल भी किया लेकिन उन्हों ने देश की राजनीती स को से निकलने वाली जो एक्तिविस्ट महिलाएं थी उन से अपनी दूरी बना कर रखी और इस देश में अगरम महिला नेताओं की बात करें तो चाहीं वो इंद्रा गांदी हो देश की प्रदानमंत्री थी उन्होंने एक महिला प्रदानमंत्री के रूप मैं अपकर सश्र कोई शक हुई ने कि ने पवी लेकिनु लेकिन आप कि लेकर कि लेकिन कर दोंसे देख dow पॉलितित किरा अब जो के नीघे चेंथ AG की निलिए नहीं पॉलिटा कि इसके मजबूत पाई क्योंकि उन्होंने अपनी एक राजनीती खड़ी ती इस देश की राजनीताओं की यह मजबूरी थी कि वो उनके सवालों को ले और उनके सवालों पे बात करें लेकिन महिला अंदोलन अपनी पॉलिटिक्स को नहीं खड़ा कर पाया हम आदी आबादी आधा वोट बैंक होने के बावजूद किसी भी मेनोकेस्टों में हमारे अधिकारों की बाते नहीं रखी गए हम लोग इस बात को बार बार कहते हैं कि बहुत जरूरत है कि राजनीती म महिला नहीं हän और वो महिलाँ को इंडिविज्यून महिलाएं नहीं होंगी बल्कि महिला आंदोलनों से जनीटे मзы महिलाएं राजनीएं हम राजनीती के अंदर को प्लिटिकल पाडी से कि अंदर मेलाओं के सवालों को जंडर के सवालों को और जो पॉलिसीज़ है उनमें कैसे जंडर क्वेश्चन होगे उनको रखेंगी हम लोगों को इस समय तमाम क्यम्पेञ्न लेने पड़ते हैं जिसमें लोग भूद करते हैं कि मैलाओं के टॉलेट्स क्यों नहीं हैं लेकां सब्सक्राइब तो मोह के जाएं केमेद्च से हूरत पार्टी ऑघो श्रॉट के बात वांटी नहीं करें। वो इस देश की राजनीती कीisésजरिगे लेकिन वो इस देश ते में महिलाओं की में सवालों की बात करें पढ Year हम लोग तो इस देश की राजनीती को दिशादे नहीं आगी, तभी इस देश में जेंडर के सवाल हल हो पाएंगे, बहुत जरूरी है कि अक्तिविजम करने वाली महिलाएं राजनीती में आएं और राजनीती करने वाले लोग अक्तिविजम करने वाली महिलाओं से जुड़ तभी जेंडर के सवाल घुल्डेंगे सवाल है वो हल हो सकेंगे और साथियों यह बात एकदम सही है कि वर्तमान समय में ऐसा नहीं है एक्टी पॉजिटिव चीज़े नहीं है आज तमाम लड़के लड़कियां मेलकर बहुत से हमारे पुरुष साथी भी जेंडर के सवालों क बनाने की कोशिश कर रहे हैं उसमें तमाम लोगों के बीच में जेंडर के लवेल पे भी तमाम डिफ्रेंसेज होंगे लेकिन हम उनको हल करेंगे और हम उनके एक उसरे के साथ आगे बढ़ने की कोशिश करेंगे आजकर यह देश में जो मौदुदा सकार है उसके लिए हम लोग एकी चीज कहते हैं कि हमने सुना है जिनको चुना है हमने सुना है जिनको चुना है वो कहते हैं कि पूछना मना है हम लोग उनको चुन कर लेकर आएंगे लेकिन हमें उनसे सवाल करने की आजादी नहीं है लेकिन साथियों हम लोगों को ज़ादा से ज़ादा सवाल इस सर्कार से करने होंगे देश में सत्रा में कई राज्यों के चुनाव हैं तक देश में भी चुनाव होने जा रहे हैं हमारे यह चुनाव की दितियां भी आ चुकी हैं और हम लोगों को मालूम है कि सत्रा का चुनाव कई मामलों में एहम है क्योंकि हम लोगों के पास एक बहुत बड़ी जिन्मेदारी है सामसरदाइक ताकतों को रोकने की जिन्मेदारी और वो जिन्मेदारी बिहार ने बखुबी निभा कर दिखाई है और मैं आपको कहना चाहती हूँ बताना चाहती हूँ कि ये जिन्मेवारी निभाने में बिहा में भाजपा दो ही मुद्वों पर चुनाव लगने जारी है मजभ पर और महिलाओं पर वो महिलाओं की असमिता की बात करेंगे वो महिलाओं की सुरक्षा के बड़े-बड़े लेकिन अपने ही देश अपने ही उनका जब प्रदेश अध्यक्ष इस देश की एक महिला मुस्यमंत्री के बारे में सवाल करेगा और उसके लिए अबशब्द कहेगा तो मानिये तद्हान मंत्री जी अपने मन की बात हम लोगों से नहीं कहेंगे कि उनको कित्रा तो क्वा इस हुआ भी कि नहीं हुआ शायर नहीं होता है इसलिए हो कुछ एहते नहीं है और दूसरा मजभ पर होगा क्योंकि आने वाले समय में सांप्रदाइक ताकतों को फैलाने का प्रयास करेंगे और पूरे देश को दो धड़ों में बाटने की कोशिश करेंगे और हिंदू और मु साथीयों सार्थिभाइ फूले कि जो महान कवित्री क्रांतिकारी थी महान नारिवावी महीला थी और सबसे जङदा बचड़कर वो आलोचना में और सवाल खड़े करने में यकीन रखीं थी और हम सब को यहां से और इस बात को ले कर जाना होगा कि हम ज्यादा से जवाल कि आップसनेißt permite करें सब्सें सवाहन को कई रोका जा सके इसे में कैसे समांता का छाती और लिंग के आधार पर किसी के भी साथ सह समांता ना हो इसकी जिन्मुदारी हम युवाउं को उठानी होगी, क्योंकि इस समय देश में सबसे जादा जन संक्या, जल्संक्या ही नह aligned, सबसे जादा युवा, युवाउं की ऊरजा है उस देशमें, आर युवा ऊरजा को इस देश को दिशा देनी होगी, तो दो रोजना करते रहें सौक्राइब बदलना पड़ेगा, साथियों, एक छोटी सी कहता है, को कहना चाहती हूँ, और उसको कहे कर अपनी बात खत्म करती हूँ मैं, हमें पहने और रहने का सही का सिखाने वाले हमारे शुक्चिन्तकों, तुम ही बताना हमारे लिए क्या ऐसा कोई वस्त, जिसे पहन कर हम बेधरत सरकों पर चल सके, फ्रेनों और बसों में चल सके, तुम ही बताना हमें ऐसा कोई वस्त, बताना कोई वस्त, जिसे देख तुमारी गंदी निगाहें, जुख जाएं, बताना ताकि बलातकार नहों, बताना किजी की, कोई भी लड़की, कभी भी सरक पर निर्वस्त रिना से की जाए, हमें तमाम तरीके से पहने और रहने का सरीका सिखाने वालों, हमें बताना कोई ऐसा वस्त, हो सकता है साथियों, इस कविता में रिदम ना हो, लेकिन यह अपने आपने एक संदेश है, क्य क्योंकि जब हमारे पहने और रहने के सरीके पर सवाल है, जब कहा जाता है कि लड़कियों के साथ अभधरता इस लिए हो जाती है, मिस्भी एव इस लिए हो जाता है, क्योंकि वो इस तरीके का कप्रा पहनी थी, उस तरीके का कप्रा पहनी थी, तो हम इस समाज में इस तव पर निर्वस्त ना फेका जा सके और हम चल सके बेढ़ा बसों में सड़कों पर और हम अपनी भागेदाई स्थाफित कर सके बरादी से इस कमाज में तो साथियों इस सब्सक्राइब करती है थोड़ी सी माफी भी मांग रही हूं क्योंकि तीन दिन से लगतार मैं चल रही हूं चलने का मतलब है कि तपर में हूं तो एक थोड़ी से लेकिन आप लोगों के बीच में बहुत अच्छा लगा लोकायद के लिए मैं नीरजी से और अलका जी को विशेश धन्यवाद देना चाहती हूं कि उन्होंने बुलाया लोकायद के तवाम साथियों से देश की युवाओं को राजनीती करने होंगे इस देश की युवाओं को सवाल खड़े करने होंगे और वो राजनीती में नहीं कहती कि वो चुनाव लड़तर ही होगी लेकिन राजनीती होगी सवाल खड़े करके राजनीती होगी इस राजनीती में भागेदारी करके आईए साथियों लिवजल कर हम लोग इस देश की राजनीती को या तो बदल दे और या तो राजनीती को करना शुरू कर देए इस चाहिए